Friends, welcome back to my channel Maths Affinity. तो आज के इस वीडियो में हम लोग Bsc में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक Bsc 3rd year का points set theory, जिसमें हम लोग कुछ टॉपिक्स का डिस्कशन करेंगे आज के वीडियो में। तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करो यार, वो रेड कलर वाला सब्सक्राइब बटन आप लोग ज़रूर प्रेस कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आपको हर वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो आज हम लोग बात करेंगे neighbourhood of a point के बारे में। तो आप पहले डेफिनेशन देख लीजिए, फिर हम इसको अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। ऐसा नहीं है कि हम डेफिनेशन से ही आपको बता देंगे। पहले हम डेफिनेशन देखते हैं। को, कोई P point, P point P जो कि रियल नंबर के सेट में बिलोंग कर रहा है, आर में बिलोंग कर रहा है, और कोई भी epsilon greater than zero, then P minus epsilon comma P plus epsilon is called a neighbourhood of a point and is denoted by N epsilon P. ठीक, the set N minus P is called deleted neighbourhood of a point P. तो हम लोग यहाँ पर पहले बात करेंगे neighbourhood of a point क्या होता है, और उसके बाद deleted neighbourhood of point के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद जो आपके सामने थ्योरम दिख रही है उसका भी डिस्कशन करेंगे। तो चलिए आगे देखते हैं कि neighbourhood of point क्या होता है। तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं कि neighbourhood of a point क्या होता है। नेबरहुड को हम लोग डिनोट करते हैं एनबीडी भी कहेंगे शॉर्ट में, तो आप समझ जाना एनबीडी अगर हम कहते हैं वर्ड में कभी जल्दी जल्दी में तो आप समझ लेना। तो हमने क्या बताया कि अगर हम इसको पहले एक आपकी, आपको ढंग से समझ में आएगा जब हम लोग नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करेंगे। तो अगर ए कामा बी हमारा कोई भी ओपन इंटरवल है, ओपन इंटरवल क्यों है, क्लोज इंटरवल क्यों नहीं है, अभी सब डिस्कस करेंगे। तो हमने क्या माना, जैसे डेफिनेशन में आपने देखा होगा, तो हमने मान लिया कि पी कोई पॉइंट है, ठीक है। वो पॉइंट हमारा पी कब नेबरहुड होगा, जब उसके जो एनबीडी होंगे, जो आप जब इस पी पॉइंट के एनबीडी होंगे, एनबीडी मतलब नेबरहुड पॉइंट ऑफ पी, वो कहाँ पे उसके जो नेबरहुड पॉइंट पी हों वो यहाँ पर होने चाहिए। आ, कोई भी एप्सिलॉन ग्रेटर देन जीरो के लिए, यानी कि P minus epsilon comma P plus epsilon यहाँ पे एडजस्ट करने चाहिए। तो हमने मान लिया, अगर मान लिया जाए, आप सोचिए यहाँ पे कोई भी पॉइंट पी है और इसके नेबरहुड कौन होंगे, देखो एप्सिलॉन कोई एक बहुत ही स्मॉल पॉजिटिव रियल नंबर है, कोई भी पॉजिटिव नंबर है, तो हम लोग जब पी माइनस एप्सिलॉन करेंगे, पी माइनस एप्सिलॉन, तो वो यहाँ पर एडजस्ट करेगा और पी प्लस एप्सिलॉन यहाँ पर एडजस्ट करेगा। तो उस ये जब उस, ये सब उसके क्या होगा जी, जिसमें जितने भी पॉइंट होंगे वो उसके क्या होंगे, नेबरहुड ऑफ पॉइंट होंगे। तो कोई भी इंटरवल हमारा किसी भी पॉइंट पर, यहाँ पर क्या होता है, इंटरवल किसी भी पॉइंट पर का क्या होता है, नेबरहुड होता है। तो कोई भी इंटरवल ए कामा बी इस पॉइंट पी का नेबरहुड कब होगा, जब कोई भी एप्सिलॉन के लिए P minus epsilon comma P plus epsilon उसी इंटरवल में लाई करना चाहिए। उसी इंटरवल में लाई क्या कहें, एक अच्छा वर्ड इसमें यहाँ पे उस इंटरवल में कंटेन्ड होना चाहिए, उसी सेट में कंटेन होना चाहिए, उसी सेट में यहाँ पर कंटेन होना चाहिए, ए कामा बी में कंटेन हो चाहिए, होना चाहिए। यानी कि किसी भी इंटरवल किसी भी पॉइंट का यहाँ पर एनबीडी होता है। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि किस कोई भी इंटरवल यहाँ पे किसी पॉइंट का एनबीडी होता है, ठीक है। तो कोई भी इंटरवल किसी भी पॉइंट का एनबीडी कब होगा, जब उस पॉइंट के जो नेबरहुड होंगे वो उसी इंटरवल में लाई होना चाहिए। समझ गए होंगे। अब अब आप कहेंगे क्लोज की क्यों नहीं के बारे में बात किया, तो क्लोज इंटरवल जैसे ए कामा बी हमने ले लिया। अब मान लिया जाए हमने इस पे लिया, ए मान लिया जाए हमने कहा कि क्या इसका एक ए पॉइंट के बारे में दिया जाए, तो इसके लिए जो एप्सिलॉन होगा तो वो a minus epsilon comma a plus epsilon, ये तो बाहर चला गया। और डेफिनेशन के हिसाब से क्या होना चाहिए, वो उसी इंटरवल में कंटेन्ड होना चाहिए। तो यहाँ पर a minus epsilon comma a plus epsilon ये इस इसमें नहीं कंटेन करेगा, इस close interval a comma b में कहाँ कंटेन करेगा। बट इस ओपन इंटरवल के केस में क्या था, a minus epsilon comma a plus epsilon is contain in open interval a comma b. I hope आपको सब समझ में आया होगा। तो यहाँ पर भी एक थ्योरम बनती है कि every open interval is neighbourhood of each of its point, यानी कि ओपन इंटरवल जो होता है वो हर अपने पॉइंट पर नेबरहुड होता है, हर अपने इस पॉइंट पर नेबरहुड होता है। तो प्रूफ हम उसका नहीं देखेंगे, अब अपने नेक्स्ट पॉइंट पर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट हमारा कोई है interior point का। तो कोई भी ई हमारा अगर सबसेट है आर का, तो पॉइंट पी जो कि ई में है, सॉरी यहाँ पर हम बता दें आपको, पॉइंट पी जो कि ई का बिलोंग, ई में बिलोंग कर रहा है, वो हमारा interior point कब होगा, जब उसका जो एनबीडी होगा पॉइंट पी का वो ई में कंटेन्ड होना चाहिए, तो पॉइंट पी हमारा क्या होगा, interior point. हो सकता है आप इसमें कंफ्यूज हो गए, तो चलिए हम इसको भी आपको समझाते हैं। तो अब हम लोग डिस्कस करेंगे interior point का क्या होता है। तो अगर हमने मान लिया कि ई हमारा कोई सबसेट है, इसको भी हम इस पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इस ये हमने क्या माना, ई हमारा कोई सबसेट है। तो यहाँ पर पॉइंट पी इसका interior point कब होगा, पॉइंट पी मान लिया जाए ये है, ठीक है, ये हमारा कोई सेट है ए कामा बी, इसमें हमने माना पॉइंट पी है जो कि किसको बिलोंग कर रहा है, डेफिनेशन के हिसाब से ई में ही बिलोंग कर रहा है, इस वजह से हमने इसको यहाँ पर रिप्रेजेंट किया गया है। तो ये हमारा interior point कब होगा, जब इसका एनबीडी होगा, यानी कि ये इसका एनबीडी होगा p minus epsilon comma p plus epsilon, ये इसका एनबीडी भी इसी सेट ई के अंडर कंटेन होना चाहिए। ये पूरा सेट ई ई है ना, तो इस ये पॉइंट पी का जो एनबीडी होगा वो क्या होगा, p minus epsilon comma p plus epsilon, वो इसी सेट ई में क्या होना चाहिए, कंटेन करना चाहिए। तो हमारा ये पी पॉइंट क्या कहलाएगा, यहाँ पर interior point कहा जाएगा। बहुत ही बेसिक सी डेफिनेशन है और आई होप समझ में आ गया होगा। अब चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पर, इंटीरियर ऑफ अ सेट के बारे में। तो इंटीरियर ऑफ अ सेट का क्या डेफिनेशन है कि let E is the subset of R, then the set of all interior points of E is called interior of E. बड़ा ही सिंपल है और डिनोट इसको इस तरह से किया जाता है। तो अगर हमारा ई कोई सबसेट है आर, आर का, इसको हम इसी तरह आपको समझा देते हैं। तो जो interior point होंगे ई का, ई के interior पॉइंट्स होंगे, अभी आपको ऊपर बताया कैसे होंगे interior point, जो अभी आपको हमने बताया। तो जो interior पॉइंट्स होंगे ई के, उनका जो सेट होगा वो हमारा कहलाएगा इंटीरियर ऑफ अ ई। अब उसके बाद हम लोग देखते हैं exterior point क्या होता है। तो अगर ई सबसेट ऑफ आर है, अब पॉइंट पी जो कि यहाँ पर आर में बिलोंग कर रहा है, ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पर वहाँ पर interior point में ई में बिलोंग कर रहा था, यहाँ पर आर में बिलोंग कर रहा है, यानी कि रियल नंबर के सेट में बिलोंग कर रहा है, समझ पाए।
अभी आपको बताएंगे ऐसा क्यों है, सब कुछ बताएंगे रीजन वाइज। तो अगर हमारा पॉइंट पी जो कि आर में बिलोंग कर रहा है, ये इस set exterior point of P if there exist a Nbd of P which is contained in complementary set, यानी कि ई सी। क्यों है ऐसा अभी सब समझाते हैं। तो हमने पिछली बार की तरह एक बार फिर आपके सामने बना लिया exterior point को समझाने के लिए। तो ये हमारा कोई ई सेट है, ठीक है, ई सेट है। तो हम डेफिनेशन के बिलोंग, ये देखो, अगर देखो ध्यान सुनना, यहाँ पे प्लस इन्फानाइट और इधर माइनस इन्फानाइट, तो ये ई क्या था, सबसेट था आर का, और डेफिनेशन के हिसाब से जो पॉइंट पी हम यहाँ पर लेंगे वो ई में नहीं बिलोंग करना चाहिए, वो आर में बिलोंग करना चाहिए। ये हमारा, तो यहाँ पर ये हमारा ई है ए से बी तक, तो पॉइंट पी हमको कहाँ से लेना है, जो आर में बिलोंग करना चाहिए, ई में नहीं बिलोंग करना चाहिए। तो पॉइंट पी हमने मान लिया यहाँ है, ठीक है। तो ये हमारा exterior point कब कहलाएगा, जब, कब कहलाएगा, जब इसके जो neighbourhood होंगे, यानी कि P minus epsilon comma P plus epsilon, वो कहाँ पर लाई करने चाहिए, कॉम्प्लीमेंट्री सेट में लाई करना चाहिए, ई सी में लाई करना चाहिए। तो ये हमारा सेट ई में है था, ये था सेट ई, और इसका कॉम्प्लीमेंट्री सेट ई, सब बाहर वाला कॉम्प्लीमेंट ही तो सेट होगा, कॉम्प्लीमेंट ऑफ ई में ही तो होगा, ये कॉम्प्लीमेंट ऑफ ई तो ही होगा, जिसको हम लोग डिनोट करेंगे ई सी से। तो डेफिनेशन के हिसाब से जो था वो हमने आपको समझा दिया कि ऐसा पॉइंट पी जो कि आर में बिलोंग करता हो, उसका जो neighbourhood हो वो कॉम्प्लीमेंट ऑफ ई में बिलोंग करना चाहिए। तो I hope आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे और वीडियोस के लिए आप कौन से टॉपिक्स का डिस्कशन करना चाहते हैं, इसका नेक्स्ट वीडियो हम आपके लिए लाएंगे, जिसमें हम आपको समझाएंगे बाउंड्री पॉइंट के बारे में, फिर ओपन सेट और कुछ थ्योरम्स के बारे में। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you so much for watching.